चंदनपुर में चौबीस साल का लड़का धर्मेश अपने माता पिता के साथ रहता था। अपने माता पिता का वो इकलौता लड़का था। उसके पिता की चाउमीन की दुकान थी जो उनकी आमदनी का जरिया थी। एक रोज
ओफो, ये कमबख्त सोया पड़ा है। अरे सुबह के दस बज रहे हैं, इस बरखुरदार को कोई चिंता ही नहीं है। क्या हुआ बाबा, क्यों सुबह सुबह राशन पानी लेकर मुझ पर चढ़ रहे हो? मैंने क्या किया है? कितनी बार कहा है तुझे कि काम धंधे में मेरा हाथ बटाया कर, लेकिन तू है कि आवारागर्दी करने के अलावा तुझे कुछ दिखता ही नहीं। बाबा, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मेरे सपने कितने बड़े हैं। हाँ, अच्छे से जानता हूं, तू और तेरे ये मुंगेरी लाल के सपने। अरे अपने देश में क्या पैसों की कमी है जो तुम दूसरे देश जाने के सपने देखते हो? ओफो, आपसे तो बहस करना ही बेकार है।
ये कहकर धर्मेश घर से बाहर निकल गया। तभी उसे पड़ोस में रहने वाली नम्रता मिली। नम्रता धर्मेश की प्रेमिका थी। अरे धर्मेश, गुस्से में बड़बड़ाते हुए कहाँ जा रहे हो? क्या हुआ? वैसे मैं तुमसे मिलने आ रही थी।
नर्मदा, अभी तुम यहां से चली जाओ, मैं बहुत गुस्से में हूं और बात करने के मूड में नहीं हूं। एक तो बाबा हमेशा मेरा काम संभाल मेरा काम संभाल कहकर मेरे पीछे ही पड़े रहते हैं।
बाबा ठीक ही तो कहते हैं, अब वो अपने बेटे से नहीं कहेंगे तो किससे कहेंगे? अच्छा खैर छोड़ो, मैं तुम्हारे लिए खुशखबरी लाई हूँ।
कैसी खुशखबरी?
कल हमारे यहाँ मेरे पिताजी के दोस्त आ रहे हैं दुबई से, और वो वहां के शेख हैं। तुम कल उनसे मिलने आना, और हाँ, अपने बाबा की बनाई हुई चाउमीन भी लेते आना। शेख लोग खाने पीने के बहुत शौकीन होते हैं, क्या मालूम वो तुमसे इम्प्रेस हो जाए और तुम्हें अपने साथ दुबई ले जाए। नम्रता की बात सुनकर धर्मेश का गुस्सा उड़ गया और वो नम्रता से कहने लगा।
सच नर्मदा, फिर तो मैं जरूर जाऊंगा उनसे मिलने के लिए। हाँ।
ये सब सुनकर धर्मेश बहुत खुश हुआ। अगले दिन धर्मेश अपने बाबा की बनाई हुई चाउमीन लेकर नम्रता के घर आया और शेख को देखकर कहने लगा,
गुड मॉर्निंग सर, ये लीजिए फॉर you. ये ये क्या होती? आ, मेरे बाबा की बनाई हुई चाउमीन होती, जो कि पूरे देश में बहुत ही प्रसिद्ध होती। आ, प्रसिद्ध मतलब क्या होती?
अंकल, उसके कहने का मतलब है कि ये उसके फादर की बनाई हुई फेमस चाउमीन है जो पूरे इंडिया में फेमस है।
ओह अच्छा, ये बात होती, तो लाओ हम इसको टेस्ट करती।
शेख वो चाउमीन खाता है जिसे खाकर वो बहुत खुश होता है।
हम्म, वाह वाह, क्या टेस्ट होती इसका, वाह। वैसे तुम्हारा क्या नाम होती और तुम क्या काम करती? आ, मेरा नाम धर्मेश होती और मेरा सपना है कि मैं दुबई में जाकर नौकरी करके पैसे कमाती। अब मेरा मतलब है कि कमाऊं।
ओह अच्छा अच्छा, हम यहाँ एक बड़ी डील के लिए आती। अगर हमारी वो डील पक्की हो जाती तो हम बहुत बड़ा बिजनेस शुरू करती और फिर तुम हमारे साथ दुबई जरूर जाती। आ, सच? वाह, फिर तो मजा ही आ जाती। <laughs>
तभी एक बड़ी सी कार नम्रता के दरवाजे पर आकर रुकी, जिसमें एक बहुत ही अमीर दिखने वाला व्यक्ति बैठा था। शेख उस अमीर आदमी के साथ कार में बैठकर कहीं चला गया। धर्मेश भी खुशी खुशी अपने घर चला गया और सारी बात अपने बाबा को बताई। उसकी बात सुनकर मदन लाल कहने लगा,
बेटे, तुम आज तक मेरी दुकान में पूरी तरह नहीं बैठे, लेकिन मैं दावे के साथ कहता हूं कि तुम जिस दिन मेरी दुकान में पूरा दिन बैठ गए तो तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि मैं एक दिन में कितना कमाता हूं। और जिस दिन मैं दुबई चला गया ना बाबा, उस दिन आपको अंदाजा हो जाएगा कि दुबई में कितनी इनकम होती है और दुबई के लोग कितने टैलेंटेड होते हैं।
मदन बिना कुछ कहे वहां से चला गया। दो दिन बाद जब धर्मेश शेख से मिलने नम्रता के घर गया तो शेख काफी उदास बैठे थे।
आ, ये शेख साहब को क्या हुआ? आ, क्या बताऊं बेटा, मैंने शेख साहब को मना किया था कि कोई भी डील करने से पहले अच्छे से सोच समझ लें, लेकिन उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। दरअसल जिस आदमी के साथ इनकी डील थी उसने इन्हें धोखा दिया। वो इनके सारे पैसे लेकर फरार हो गया। अब हम क्या करती, वो पैसे हमें अपना घर बेचकर बिजनेस में लगाई थी, हमारी तो कुछ समझ में नहीं आती।
तभी वहां मदन लाल आ जाता है और वो कहता है,
मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं। मेरा चाउमीन बनाकर बेचने का काम है, जो कि ऊपर वाले की दया से बहुत अच्छा चल रहा है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें वो काम सिखा सकता हूं और वो काम करके तुम बहुत जल्द पैसे कमा सकते हो। और चाउमीन बनाकर बेचना कोई बुरी बात नहीं है। तुम ठीक कहती, हम तुम्हारे साथ अब वो काम जरूर सीखती।
उस दिन के बाद शेख मदन लाल से उसकी स्पेशल चाउमीन रेसिपी सीखने लगा। कुछ ही दिनों में वो बहुत अच्छी चाउमीन बनाकर बेचने लगा और ये सब देख धर्मेश अपना माथा पीटने लगा।
ये क्या नर्मदा, कहां मैं शेख के साथ दुबई जाने का सपना संजो रहा था, लेकिन ये शेख तो मेरे ही बाबा से चाउमीन बनाना सीखने लगा, जिससे मुझे सख्त नफरत है।
ये बात सुनकर नम्रता मुस्कुराने लगी। उधर शेख कुछ ही दिनों में अच्छी से चाउमीन बनाना सीख गया और अब उसने अपना एक ठेला लगा लिया जिस पर शेख चाऊमीन वाला लिखा था।
आओ आओ चाउमीन खाओ, जो भी शेख के हाथ का चाउमीन खाती उसे बहुत मजा आती।
शेख की आवाज सुनकर एक ग्राहक उसके पास आया।
आ, अरे ये क्या, एक शेख चाउमीन बनाकर बेच रहा है, लेकिन क्या ये सचमुच का शेख है या सिर्फ उसके जैसे कपड़े पहनकर बेच रहा है? ए, क्या तुम सचमुच के शेख हो? हाँ हाँ, हम सचमुच का शेख होती। बोलो, तुमको कितनी प्लेट चाहिए होती? अरे वाह, एक शेख के हाथ की चाउमीन, वो भी भारत में। आज तो सचमुच मुझे अंबानी जैसी फीलिंग आ रही है। शेख साहब, तुम जल्दी से दो प्लेट बना दो मेरे लिए।
शेख ने उस आदमी को जल्दी से चाउमीन बनाकर दे दी। उसे खाकर वो आदमी बहुत खुश हुआ। अब कुछ ही दिनों में उसके ठेले पर खूब भीड़ लगने लगी और उसे काफी अच्छी कमाई होने लगी। एक शेख के हाथ की चाउमीन खाने तो अब लोग दूर दूर से भी आने लगे और उसके साथ फोटो खिंचवाने लगे। ऐसे उसे चाउमीन बनाकर बेचते हुए काफी समय हो गया और अब उसने अच्छे खासे पैसे इकट्ठे कर लिए। फिर एक दिन वो मदन लाल के पास जाकर बोला।
हमारे साथ जो फ्रॉड होती उससे हमें लगी कि इंडिया के लोग बहुत बुरे होती, लेकिन तुम हमारी मदद करी और हम तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलती। आ, सच कहूं तो शेख साहब, हम भारतीयों के लिए मेहमान भगवान समान होता है, और जब मुझे पता चला कि मेरे ही देश के एक आदमी ने तुम्हारे साथ धोखा किया है, तो फिर मेरा फर्ज था कि मैं तुम्हारी मदद करूं, ताकि आप मेरे देश के लिए कोई भी मैल रखकर हमारे देश से ना जाएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया होती। अब हमारे पास इतने पैसे होती कि हम अपने देश वापस जा सकती और अपना घर भी छुड़वा सकती। साथ ही अब हम वहां पर तुम्हारी रेसिपी वाली चाउमीन का एक बहुत बड़ा रेस्टोरेंट खोलती और उसका नाम हम तुम्हारे नाम से रखती। साथ ही धर्मेश, तुम भी हमारे साथ दुबई चलती और हमारे रेस्टोरेंट में काम करती। बोलो, चलती ना? अब नहीं शेख साहब, अब हमें किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। अब हमें समझ आ गया है कि अपने देश से बढ़कर कुछ नहीं होता। मैं जिस चाउमीन के लिए हमेशा अपने पिता का मजाक उड़ाता था, आज मुझे समझ आ गया है कि उस काम की यहाँ कितनी कीमत है। और मैं ये भी जान गया हूं कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। तो फिर भला मैं अपने पिता का जमा जमाया काम छोड़कर क्यों जाऊं? तुम बिल्कुल ठीक कहती, लेकिन फिर तुमको जब भी हमारी जरूरत होती तुम दुबई हमारे पास आ जाती। अच्छा, अब हम चलती।
शेख सबसे विदा लेकर वहां से चला गया और मदन ने धर्मेश को गले से लगा लिया। अब धर्मेश भी अपने पिता का काम संभालने लगा। कुछ समय बाद धर्मेश की शादी नम्रता से हो गई और सब खुशी खुशी रहने लगे।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवः।
मनोहर पानीपुरी का ठेला चलाता था। उसकी एक चार साल की बेटी थी और पत्नी शोभा दोबारा गर्भवती थी। मनोहर का परिवार बढ़ रहा था, इसी चिंता में वो ज्यादा मेहनत करता था। सुबह जल्दी उठकर पानीपुरी बनाने की सारी तैयारी करके मनोहर जल्दी ही काम पर निकल जाता था और शाम तक ठेले पर पानीपुरी बेचता था। मनोहर की पानीपुरी लोगों को बहुत पसंद थी, इसलिए ग्राहक भी आ ही जाते थे।
मनोहर, पानीपुरी खिला भाई। आटे की या सूजी की भैया जी? आ, दोनों तरह की खिला दे। है भाई, तेरी पानीपुरी खाने में इतनी स्वादिष्ट होती है कि मजा आ जाता है भाई। हाँ
मनोहर भैया, चालीस रुपए की पानीपुरी पैक कर देना, पानी थोड़ा ज्यादा कर देना।
अभी कर देता हूं।
आने जाने वाले लोगों की नजर मनोहर के ठेले पर पड़ी जाती थी और पानीपुरी तो एक ऐसी चीज है जिसे देखकर मुंह में पानी आ ही जाता है, इसलिए लोग उसके ठेले पर रुककर पानीपुरी खाते और आगे बढ़ते। पर कुछ दिनों से मनोहर के ठेले पर भीड़ आनी कम हो गई थी, क्योंकि मानसून आ गया था और रोजाना ही तेज बारिश आ जाती थी, इसलिए लोग सड़क पर कम रुकते थे। बिक्री पर असर होने से मनोहर की रोजी रोटी पर भी असर पड़ा था। ये लो रोटी खा लो।
शोभा, क्या बात है, चिंता में दिखाई दे रही हो? पूजा कहाँ है, दिखाई नहीं दे रही?
वो पड़ोस वाली माला के घर खेलने गई है। वो शरद बाबू आए थे, मकान का किराया मांग रहे थे। बोल रहे थे पंद्रह दिन ऊपर हो गए हैं, उन्हें अगले हफ्ते तक किराया चाहिए, नहीं तो हमें ये घर खाली करना पड़ेगा। उन्हें हमसे ज्यादा किराया देने वाले किराएदार मिल रहे हैं।
अरे तू चिंता मत कर, इस हालत में तू चिंता करेगी तो बच्चे पर भी असर पड़ेगा। मैं शरद जी को कल बोल दूंगा, वो मुझे कुछ दिन की मोहलत और दे देंगे।
मनोहर शोभा को तसल्ली दे देता है, पर वो खुद ही बहुत परेशान था, क्योंकि उसी शाम जब वो काम से लौट रहा था तो लोगों में बारिश और तूफान को लेकर चर्चा बनी हुई थी।
अरे मनोहर, तुमने सुना क्या? मौसम विभाग का कहना है कि अगले चार दिनों तक भीषण तूफान और बारिश के संकेत हैं भैया। सड़कों पर पानी भरा रहेगा, इसलिए हम सब ने तो सोचा है कि कुछ दिन घर से ही ना निकले। तुम ठीक कह रहे हो भैया, दो चार दिन अब घर पर ही आएंगे। वैसे भी मेरी अच्छी खासी बिक्री हो जाती है, पर डर भी तो है बारिश में अगर बाढ़ आ गई तो, सड़कों पर पानी भर गया तो है, घर नहीं लौट पाए तो। मैं तो सोचकर ही घबरा रहा हूँ भैया। चलो भाई चलो, समय से घर चलते हैं भैया।
मनोहर उस शाम को हुई इस बात के बारे में सोच सोच कर करवट बदल रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अगले दिन जाए या नहीं, पर उसे मकान का किराया भी चुकाना था, इसलिए वो मकान मालिक शरद से बात करने जाता है।
शरद जी, मैं अगले महीने तक आपको किराया दे दूंगा। अभी बारिशों का सीजन है तो काम बिल्कुल भी नहीं है। देख मनोहर, मैंने घर किराए पर देने से पहले ही यह शर्त रखी थी कि मुझे किराया समय पर चाहिए, पर तू हर बार ही किराया लेट कर देता है। अब मैं और देर नहीं कर सकता। तू अगले दो दिन तक मेरा किराया दे दे, वरना घर खाली कर दे। मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि तेरे से बात करूं, मुझे काम से जाना है।
मनोहर चिंता में घुला घर लौट आता है। उसके पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए वो अगले दिन फिर से पानीपुरी का ठेला लेकर काम पर जाने लगता है। पड़ोस की सुनीता भाभी कह रही थी कि अगले दो दिनों तक बहुत बारिश होने वाली है, आप दो तीन दिन काम पर ना जाओ तो अच्छा है।
शोभा, मैंने शरद जी से बात की थी, वो नहीं मान रहे हैं। उन्हें अगले दो दिन में किराया चाहिए, इसलिए मुझे पानीपुरी का ठेला लगाने जाना ही होगा।
मनोहर घर से निकल पड़ता है। वो ठेला लेकर जब अपनी जगह पर पहुंचा तो उसने देखा आज बहुत कम ठेले वाले खड़े थे।
उसे पता था कि सबने पहले ही मना कर दिया था, इसलिए सब दो तीन दिन घर पर ही रहेंगे। मनोहर अभी अपना ठेला तैयार कर ही रहा था कि अचानक तेज बारिश शुरू हो गई और बारिश लगातार तेज होती जा रही थी। मनोहर का पूरा ठेला बारिश के पानी से भीग चुका था। उसका बहुत नुकसान हो गया था।
हे भगवान, कितना नुकसान हो गया। सोचा था आज थोड़ी कमाई हो जाएगी तो किराए के थोड़े पैसे देकर शरद जी को संभाल लूंगा, पर अब क्या करूं? आज तो एक पाई की भी कमाई नहीं हुई। अब तो वापस घर जाने के सिवा कोई रास्ता नहीं। घर ही चला जाता हूं। बारिश का पानी सड़कों पर भर रहा है, अगर कुछ देर और रुका तो यहीं फंस जाऊंगा।
मनोहर अपने ठेले को अभी लेकर जा ही रहा था कि अचानक से एक गाड़ी तेजी से आती है और सड़क पर फिसलती हुई एक पेड़ से टकरा जाती है। अचानक हुए ऐसे हादसे से मनोहर दंग रह जाता है। वो देखता है कि गाड़ी एक महिला चला रही थी और बराबर में उसके एक छोटी बच्ची बैठी हुई थी। महिला की ज्यादा चोट आई थी और वो बेहोश हो गई थी। बच्ची को खरोचे आई थी और वो दर्द से रो रही थी। मनोहर उनके पास जाता है और रोती हुई बच्ची को गोद में उठा लेता है। लोग उसका साथ देने से मना कर देते हैं।
हे भगवान, न जाने ये कौन है। चुप हो जा बिटिया, इसके तो हाथ पर चोट आई है। अगर इन्हें कुछ ही देर में अस्पताल नहीं ले गया तो अनर्थ हो जाएगा। ए भैया जरा ऑटो रोको। ए भैया आओ भैया, जरा गाड़ी रोको। कोई रोक ही नहीं रहा, कोई भी मदद करने को तैयार नहीं हो रहा है। मैं इन दोनों को इस हालत में यहां मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। मेरी आत्मा इसके लिए कभी हाँ नहीं कहेगी। अब मैं क्या करूं? अब तो एक ही रास्ता बचा है।
मनोहर को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उस महिला की हालत गंभीर होती जा रही थी। उसके खून बह रहा था। मनोहर जल्दी से अपने ठेले का सामान उतारता है और बड़ी मुश्किल से उस औरत को अपने ठेले पर लिटाता है और बच्ची को भी साथ में ठेले पर बिठाकर बारिश में भीगता हुआ बड़ी मुश्किल से एक अस्पताल में पहुंचता है। उसे इस हालत में देखकर अस्पताल के डॉक्टर और नर्स जल्दी से उस महिला को एडमिट करते हैं। मनोहर उस रोती हुई बच्ची को संभाल रहा था। बच्ची के हाथ में चोट थी। मनोहर ने अपने मोबाइल से अपनी पत्नी शोभा को भी फोन कर दिया था ताकि वो परेशान ना हो। कुछ घंटों बाद महिला को होश आता है। वो अपने पति को फोन मिलाती है। कुछ देर बाद उसका पति हॉस्पिटल पहुंचता है और अपनी पत्नी और बच्चे की हालत देखकर घबरा जाता है।
डॉक्टर, सुषमा कैसी है? ये सब क्या हो गया? सुषमा, मुझे तो लगा था तुम अपनी मम्मी के घर पहुंच चुकी होगी।
रोहित, मैं घर से निकली थी तो बारिश नहीं थी। मैंने सोचा आराम से पहुंच जाऊंगी, पर अचानक पता नहीं क्या हुआ, मैं गाड़ी संभाल नहीं पाई। कीचड़ में वो फिसलती चली गई और उसके बाद तो मुझे होश ही नहीं था। रोहित, ये भैया बहुत अच्छे हैं। आज इन्होंने ही मेरी और स्वाति की जान बचाई है। आपकी वाइफ ठीक कह रही हैं, आज की दुनिया में ऐसी मदद कोई नहीं करता। हमने अपनी आंखों से देखा था, ये भैया बारिश में अपने ठेले पर आपकी पत्नी और बच्ची को हॉस्पिटल लेकर आए थे।
मैं आपका एहसान किस तरह से चुकाऊंगा? आपने जो मेरे लिए किया है उस एहसान के बदले में आपके लिए कुछ भी कर सकूं तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। बाबूजी, ये तो मेरा धर्म है।
अगर मुसीबत में पड़े लोगों की जिसने सहायता नहीं की तो वो इंसान ही क्या।
रोहित को पता चलता है कि मनोहर पानीपुरी का ठेला चलाता है। वो देखता है कि मनोहर बहुत गरीब और मजबूर है, जो अकेले ही बड़ी मुश्किल से अपना परिवार चला रहा है।
मनोहर भैया, अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। आपका मकान का किराया भी भर जाएगा और आपके परिवार की परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। आपकी अपनी पानीपुरी और चाट की दुकान होगी, जिसको खुलवाना मेरी जिम्मेदारी है।
रोहित की बातें सुनकर मनोहर के चेहरे पर खुशी झलक आती है। कुछ ही दिनों में रोहित मनोहर को पानीपुरी और चाट की एक बड़ी और अच्छी दुकान खुलवा देता है। मनोहर को उसकी अच्छाई का फल मिल जाता है और उसकी सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं।
Best Buddies.
Best Buddies. <laughs>
Hello friends,
Hello friends, thanks for watching this video.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएं।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी।
<laughs>